जून 2009 से आज तक history of farrukhabad लोकल इतिहास पर ही केंद्रित है। अनेकों टिप्पणियां की गई, केवल लोकल इतिहास ही क्यों? कुछ लोगों ने टिप्पणी की कि सर आप हमें खंडहरों में घुमाते हैं, इनमें अब क्या रखा है, यहाँ तो गधे घोड़ों का वास है। ये खंडहर चीख चीख कर दास्तानें हरदोई बयां कर रहे हैं। इसकी हर ईंट के पीछे इतिहास छिपा है, कुछ अच्छा कुछ बुरा। जब हम इन खंडहरों के पीछे छिपी कहानी सुनते हैं तो हमें सबक मिलता है, भविष्य में क्या करना है क्या नहीं, इसका ज्ञान मिलता है। ये लोकल इतिहास ही है जो राष्ट्रीय इतिहास में अधूरेपन को भरता है, इसे प्रमाणित करता है। ये हथौड़ा का किला है। ये है राजा कटियारी का खंडहर। ये शायद पाली में कुछ खंडहर है। ये है राजा खद्दीपुर का किला। इनके जरिए अंग्रेजों ने भारत पर सैकड़ों वर्ष राज किया। इन खंडहरों में अंग्रेजों द्वारा स्थापित राजा, जागीरदार, रईस रहते थे। इन्हीं नवाबों, राजाओं व रईसों के जरिए शासन व वसूली होती थी। ब्रिटिश सरकार भारत की सभी रियासतों के बीच अपनी शक्ति के कारण सर्वोच्च और सर्वोपरि थी। ब्रिटिश सरकार और रियासतों के बीच रिश्ते ऐसे थे कि किसी भी रियासत के नेतृत्व को मान्यता ब्रिटिश सरकार देती थी। लोकल इतिहास समझने पर ज्ञात हुआ कि दास्तान हरदोई मूलतः अंग्रेजों द्वारा स्थापित ऐसी ही रियासतों का समूह था। अठारह सौ सत्तावन की म्यूटिनी में राजा नरपति सिंह ने किस प्रकार फर्रुखाबाद में रिवर्स स्टॉर्म को अंजाम दिया समझ में आता है। लेकिन किसने डॉक्टर मैले व उनकी पत्नी को शरण दी और क्यों दी किसी से छिपा नहीं है। ज्ञात हो कि डॉक्टर मैले कानपुर की म्योर व एल्गिन मिल के मालिक थे। इन मिलों में राजा साहब का पैसा लगा था। आजादी के बाद ज्यादातर रियासतें भारत में विलीन नहीं होना चाहती थी। राजनीति, संवाद और कूटनीति के त्रिकोण ने रियासतों को भारत का अंग बनाया। लेकिन विडंबना देखिए, आज इन्हीं रियासतों को स्वतंत्र भारत की राजनीति में प्रमुखता से जगह दी गई है। भारत की सत्ता में अपरोक्ष रूप से ऐसी ही रियासतों की सत्ता मौजूद है। पहले ब्रिटिश सत्ता ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए काम करती थी। विडंबना देखिए, आज सत्ता वेस्टर्न इंडियन कंपनियों के लिए काम कर रही है।